हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस चैनल पर स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे क्लास एट की बुक फर्स्ट का chapter second the tsunami. Tsunami ऐसी वेव्स होती है जो समुद्र में से उठती है और अगर उनकी हाइट ज़्यादा हो तो वो चारों तरफ तबाही मचा देती है। तो ये समुद्र में भूकंप की वजह से और लैंडस्लाइड की वजह से हो सकती है। सुनामी जो है वह समुद्री इलाके में ही आ सकती है और जब ये आती है तो काफ़ी सारी तबाही मचा देती है। जनरली समुद्र का जो पानी होता है वह आगे की तरफ बढ़ता है, लेकिन जब सुनामी आती है तो वो सारा पानी पीछे की साइड चला जाता है और ये समुद्र की जो वेव है ये बहुत ही ऊंचाई के साथ उठती है और लगभग 90-90 मीटर की हाइट तक ऊंची उठ के और बहुत ही तेज़ी के साथ ज़मीन पर गिरती है, तो इससे ये बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन फैलाती है। इस चैप्टर में हमें सुनामी के सारे डिस्ट्रक्शन के बारे में बताया गया है कि जब जब सुनामी आई तब तक लोगों के साथ क्या क्या हुआ। तो चलिए अब आगे पढ़ना शुरू करते हैं। A tsunami is a very large and powerful wave caused by earthquake under the sea. On 26 December 2004, a tsunami hit Thailand and parts of India such as the Andaman and Nicobar Island and the Tamil Nadu coast. Here are some stories of courage and survival. Tsunami एक बहुत ही लार्ज एंड पावरफुल वेव होती है जो कि समुद्र में अर्थक्वेक आने की वजह से आती है। 26 दिसंबर 2014 में सुनामी जो है वह थाईलैंड के और इंडिया के कई पार्ट्स में आई थी, जैसे कि अंडमान निकोबार और तमिलनाडु के कोस्ट में आई थी। और इसमें हम स्टोरी पढ़ेंगे करेज की, यानी साहस की और सर्वाइवल की, यानी जो लोग उस सुनामी के अंदर से बच पाए। Did animals sense that a tsunami was coming? Some story suggested that they did. इसका फर्स्ट पार्ट अब हम स्टार्ट कर रहे हैं। These stories are all from the Andaman and Nicobar archipelago. तो ये स्टोरी अंडमान निकोबार और उसके आसपास के जो आइसलैंड हैं उन सब की है। Ignatius was the manager of a cooperative society in Kachal. His wife woke up him up at six A M because he felt an earthquake. तो इग्नेशियस नाम का एक व्यक्ति है जो कि कच्छल में एक कोऑपरेटिव सोसाइटी का मैनेजर है। उसकी वाइफ ने उसको सुबह छः बजे उठा दिया क्योंकि वो डर गई थी, उसे ऐसा महसूस हुआ कि शायद अर्थक्वेक आया है। Ignatius carefully took his television set off its table and put it down on the ground so that it would not fall and break. Then the family rushed out of the house. तो इग्निशियस सबसे पहले उसने क्या किया कि उसका जो टेलीविज़न था, टीवी था, वो टेबल पर रखा हुआ था, उसको सबसे पहले उतार करके और नीचे रख दिया ताकि अगर अर्थक्वेक आता है तो टेलीविज़न गिर करके और नीचे ना पड़े। उसने वो टीवी उठाया और नीचे रखा और उसके बाद वो अपनी फैमिली के सारे सदस्यों को लेकर अपने घर से बाहर निकल गया। When the tremors stopped, they saw the tea sea rising in the chaos and confusion. Two of his children catched hold of the hand of their mother, father and mother, brother and rushed in the opposite direction. और जब अर्थक्वेक के झटके जो उनको महसूस हो रहे थे टर्मर्स, वो रुके, तो जैसे ही उनकी नज़र बाहर की तरफ पड़ी तो उन्होंने देखा कि बड़ी बड़ी लहरें वो जनरेट हो रही थी ओशन में, और वो उनको देख करके डर गए और कंफ्यूज हो गए। उनको समझ में नहीं आ रहा था कि आखिरकार वो क्या करें। और उन्होंने अपने दोनों बच्चों का हाथ, एक का हाथ उसके मम्मी के पापा ने यानी कि नाना ने पकड़ लिया और दूसरे बच्चे का हाथ मम्मी के भाई यानी मामा ने पकड़ लिया और इधर उधर अपोजिट डायरेक्शन में सब लोग भागने लगे। He never saw them again. His wife was also swept away. Only the three other children who came with him were saved. तो जो इग्निशियस है इस हादसे के बाद में उसने कभी भी अपनी वाइफ को नहीं देखा और ना ही उसने अपनी फैमिली में से किसी को देखा, ना अपने बच्चों को देखा, ना अपनी वाइफ को देखा। उसके इस TSUNAMI की घटना के बाद कोई उसे मिला ही नहीं। और उनके नाना और मामा के साथ में जो तीन बच्चे आए हुए थे वो ही उनके साथ थे, उसके अलावा उसको और कोई नहीं मिला। तो जब लहरें आई तो वो उसके बच्चे को और उसकी वाइफ को लेकर के चली गई। Sanjeev was a policeman serving in the Katchal Island of the Nicobar group of island. He somehow managed to save himself, his wife and his baby daughter from the waves. और ऐसी ही कहानी संजीव की है जो कि पुलिसमैन था, जो कि कच्छल में ड्यूटी करता था निकोबार आइसलैंड पर, और उस, उसने किसी तरह से मैनेज करके अपनी खुद की लाइफ बचाई और अपनी वाइफ को भी बचाया और अपनी बेबी डॉटर को भी बचाया। But then he heard cries for help for the wife of John, the guest house cook. Sanjeev jumped into the water to rescue her, but they were both swept away. तो संजीव ने किसी तरह से उसकी और अपने परिवार की जान बचाई थी, लेकिन तभी उसे गेस्ट हाउस का जो कुक था जॉन, उसकी वाइफ की चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी, तो उसको बचाने के लिए वो पानी में कूद गया और उसको बचाने की कोशिश की, लेकिन वो उसकी वाइफ को नहीं बचा पाया और संजीव और उस जॉन की वाइफ दोनों पानी में बह गए। Thirteen years old Menga मेघना was swept away along with her parents and seventy seven other people. इसी तरह की कहानी यह है एक लड़की मेघना की, जो सिर्फ थर्टीन ईयर्स की थी, यानी तेरह साल की थी। वो भी अपने पेरेंट्स के साथ और सेवेंटी सेवन और अलग पीपल थे उनके साथ वो पानी में बह गई। She spend two days floating in the sea holding on to a wooden door. और ये लड़की इसी तरह से दो दिन तक पानी में फ्लोटिंग करती रही, बहती रही, क्योंकि उसने एक वुडन डोर को होल्ड कर लिया था, पकड़ लिया था। और मेघना दो दिन तक उस लकड़ी का जो दरवाज़ा था उसको पकड़ के और उस समुद्र में फ्लोटिंग करती रही, यानी तैरती रही। Eleven times she saw relief helicopter overhead but they did not see her. She was brought to the shore by a wave and was found walking on the seashore in a daze. तो इस मेघना के सर से ग्यारह बार जो रिलीफ हेलीकॉप्टर होते हैं वो निकला, लेकिन वो उनको देख नहीं पाए। तो डिफेंस के जो जवान थे वो उस हेलीकॉप्टर से उन लोगों को बचा रहे थे जो कि पानी में दिख रहे थे, लेकिन पानी में इतना सारा सामान था कि उसकी वजह से मेघना उनको दिख नहीं पाई। और हेलीकॉप्टर उसके सर से इलेवन टाइम गुजर गया, लेकिन मेघना को वो देख नहीं पाए। और एक बड़ी सी लहर आई जो उसको उस सी शोर पर लेकर के आई, यानी समुद्र के किनारे पर लेकर के आई, और उसके बाद ये वहाँ पर देखी गई।
Almas Javed was 10 years old. She was a student of Carmel Convent in Port Blair, where her father had a petrol pump. Her mother Rahila home was in Nancowry Island. The family had gone there to celebrate Christmas. तो अलमास जावेद नाम की एक टेन इयर्स की लड़की है जो कि स्टूडेंट है कार्मेल कन्वेंट स्कूल की, जो कि पोर्ट ब्लेयर में है। उसके फादर का वहाँ पर पेट्रोल पंप था और उसकी जो मदर है राहिला, वो उनका घर था नैनक्रॉवी आइसलैंड में। तो ये अलमास जावेद जो ये टेन इयर्स की बच्ची है, ये अपनी माँ के यहाँ गई हुई थी और ये वहाँ पर क्रिसमस सेलिब्रेट करने गए थे। When the tremors came early in the morning, the family was sleeping. Alma's father saw the sea water recede. तो जिस दिन ये झटके आए थे अर्थक्वेक के, तो उस दिन अलमास के फादर ने देखा कि सी का जो वाटर है वह थोड़ा बदला बदला दिखाई दे रहा है और जिस तरह की उसकी वेव्स होनी चाहिए उस तरह की वो नहीं थी। He understood that the water would come rushing back with great force. तो उनको ये बात समझ में आ गई कि लगता है कि ये पानी जो है समुद्र का वह बहुत ही तेज़ी के साथ आगे आने वाला है। He woke up everyone up and try to rush them to a safer place. तो उन्होंने जैसे ही ये देखा तो उन्होंने अंदर जा करके और सबको जगा दिया और उन्होंने बोला कि यहाँ से जल्दी जल्दी निकलो और किसी हम सेफ प्लेस पर चले जाते हैं। As they ran her grandfather was hit on the head by something and he fell down. और जब वो लोग वहाँ से भाग रहे थे तो चारों तरफ हड़बड़ी मच गई थी, चारों तरफ लोग भाग रहे थे। तो उस समय जाते समय उनके जो दादाजी थे उनको किसी चीज़ की उनके हेड पर लग गई, जिसकी वजह से वो नीचे गिर गए। Her father rushed to help him. और उसके फादर फिर से पीछे दौड़ करके गए उसके दादाजी की हेल्प करने के लिए। Then came the first giant wave that swept both of them away. वो हेल्प करने पीछे गए तो उतने में ही एक बहुत बड़ी जायंट वेव यानी बहुत बड़ी वेव आ चुकी थी जो इन दोनों को एक साथ बहा करके ले गई। Alma's mother and aunts stood clinging to the leaves of a coconut tree calling out to her. Almas की मदर और उसकी आंट जो थी वो एक नारियल के पेड़ को पकड़कर और उस पर क्लिंगिंग कर, कर गई थी, यानी कि लटक गई थी, और वो अलमास को अपनी तरफ बुलाने के लिए चिल्ला रही थी। A wave uprooted to the trees and they too were washed up. और तभी वहाँ पर एक ऐसी वेव आई जिसने कि उस पेड़ को अपनी रूट्स के साथ ही उखाड़ लिया और उस पेड़ के साथ उसकी मदर और आंट दोनों भी बह गई। Almas saw a log of wood floating. She climbed on to it. Then she fainted. When she woke up she was in a hospital in Kamorta. From there she was brought to Port Blair. तो अब अलमास ने एक लॉग ऑफ वुड यानी लकड़ी का गट्टा देखा जो कि पानी पर फ्लोटिंग कर रहा था, तैर रहा था। तो उसने उस गट्टे को देखा और उसके ऊपर वो चढ़ गई और उसके बाद वो उसी लॉग यानी गट्टे पर बेहोश हो गई। और जब उसे होश आया तब वो एक हॉस्पिटल में थी जो कि था कामोत्रा में। तो जो ये बच्ची थी इसको जब होश आया तो इसको कामोत्रा नाम के एक हॉस्पिटल में लेकर के आ गए थे जो कि पोर्ट ब्लेयर में था। The little girl does not want to talk about the incident with anyone. She is still traumatized.
तो वो छोटी सी लड़की थी, वो इस इंसिडेंट के बारे में किसी से भी कोई भी बात नहीं करना चाहती थी क्योंकि वो इतनी ज़्यादा इस इंसिडेंट से डर गई थी। ट्रोमेटाइज का मतलब होता है शौक लगना। तो वो जो बच्ची थी वो बहुत ज़्यादा घबरा गई थी क्योंकि उस समुद्र की वेव्स ने उसके मदर, फादर, आंट और उसके ग्रैंडफादर सबको बहा करके वो ले गई थी। इस वजह से वो बहुत ज़्यादा शौक, शौक में आ गई और डिस्ट्रेस्ड हो गई। अब हम पढ़ेंगे इसका part second. Tilly Smith, a British school girl, was able to save many lives when the tsunami struck Phuket beach in Thailand. तो टिली स्मिथ नाम की एक ब्रिटिश स्कूल की गर्ल है जिसने इस TSUNAMI के टाइम पे बहुत ज़्यादा बहादुरी दिखाई और जो लोग फुकेट बीच पर फंस गए थे थाईलैंड में, उन लोगों की उन्होंने जान भी बचाई। Though she has a won a number of awards, her parents have not allowed their daughter to be interviewed on television and made into a heroine. Why do you think they took that decision? तो टिली स्मिथ को लोगों की जान बचाने की वजह से कई सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं, लेकिन इसके पेरेंट्स ने इसको अलाउ नहीं किया कि ये अलग-अलग टेलीविज़न चैनल्स पर आकर के इंटरव्यूज़ दे सके, फेमस हो सके या फिर हीरोइन बन सके। तो आपको क्या लगता है कि ये डिसीज़न उन्होंने क्यों लिया होगा? Now here is the story from Thailand. यहाँ जो हम स्टोरी पढ़ने वाले हैं यह एक थाईलैंड के बारे में बताती है। The Smith family from South East England were celebrating Christmas at a beach resort in southern Thailand. Tilly Smith was a ten years old school girl. Her sister was seven years old. Their parents were Penny and Colin Smith. तो ये जो फैमिली है ये स्मिथ फैमिली जो कि एक साउथ ईस्ट इंग्लैंड में रहने वाली है, तो वो क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे थे एक बीच रिसोर्ट पर और जो कि साउथर्न थाईलैंड में सिचुएटेड था, यानी बना हुआ था। टिली स्मिथ एक 10 साल की स्कूल गर्ल है और उसकी जो सिस्टर है वो 7 इयर्स की है और वो अपने parents Penny and Colin Smith, Colin Smith के साथ आई हुई थी। It was 26 December 2004. Deadly tsunami waves were already on their way. They had been triggered by a massive earthquake of northern Sumatra earlier that morning. तो पिछले पार्ट में हमने देखा था कि TSUNAMI ने किस तरह के इंडिया के बहुत सारे एरिया या कोस्टल साइड, तमिलनाडु हो गया, अंडमान एंड निकोबार हो गया, उन सबसे टकराते हुए अब थाईलैंड पहुँची थी और किस तरीके से वहाँ पर उन्होंने अर्थक्वेक की वजह से मैसिव यानी बहुत सारा नुकसान कर करके अब उसने थाईलैंड में प्रवेश किया है और नॉर्थर्न सुमात्रा में ये अर्ली मॉर्निंग में टकरा कर गई थी। तो ये जो TSUNAMI थी ये 26 दिसंबर 2004 को इंडिया के बहुत सारे कोस्टल एरिया से शुरू होकर के और फिर थाईलैंड में इसने एंटर किया। The water was swelling and kept coming in. Penny Smith remembered the beach was getting smaller and smaller. I didn't know what was happening. तो TSUNAMI ने जैसे ही सुमात्रा से अर्ली मॉर्निंग में वहाँ पर एंटर किया तो ये सब लोग सेलिब्रेशन में इतने ज़्यादा डूबे हुए थे। पेनी ने स्मिथ से कहा कि ये जो बीच है यह बहुत ही छोटा होता जा रहा है और ऐसा लग रहा है जैसे कि पानी बहुत ही ज़्यादा होता जा रहा है। और ये कंडीशन देख करके वो टिली को बहुत ही अजीब सा लग रहा था। But Tilly Smith sense that something was wrong. तो टिली स्मिथ कहती है कि मेरा सेंस ये कह रहा था कि कुछ न कुछ तो गलत हो रहा है। Her mind kept going back to a geography lesson she had taken in England just two weeks before she flew out of Thailand with her family. और ये जो टिली स्मिथ थी इसके माइंड में ये चल रहा था कि कुछ न कुछ तो गलत होने वाला है और उसके माइंड में जियोग्राफी का वही लेसन चल रहा था जो टू वीक पहले उससे उसके स्कूल इंग्लैंड में पढ़ाया गया था। और दो दो वीक पहले जब ये लोग थाईलैंड आए थे उससे पहले इसने जो लेसन पढ़ा था यही उसके माइंड में घूम रहा था। Tilly saw the sea slowly rise and start to form bubbles and from whirlpool. तो टिली जो थी उसने ध्यान से देखा तो उसने देखा कि जो सी था उसके अंदर फोम यानी झाग बनना शुरू हो गए, बबल्स बनना शुरू हो गए और वर्लपूल भी बनने लगे। She remembered that she had seen this in class in a video from a tsunami that had hit the Hawaiian Island in 1946। तो वो जैसे ही उस उस सब चीज़ों को देख रही थी तो उसे रिमेंबर हो गया, यानी याद आ गया कि उसकी क्लास में उसने जो एक वीडियो देखा था और वो वीडियो सुनामी के बारे में था और वो सुनामी आई थी हवाईयन आइसलैंड में 1946 में और उसने उस वहाँ पर आकर के और किस तरह से तबाही मचाई थी। Her geography teacher had shown her class the video and told them that tsunami can be caused by earthquakes, volcanoes and landslides. और उसे उसी समय याद आता है याद आ जाता है कि उसकी जो जियोग्राफी की जो टीचर थी उन्होंने क्लास में उनको इस तरह का वीडियो दिखाया था और उन्होंने ये बताया था कि ये जो सुनामी आती है इसका कारण होता है अर्थक्वेक यानी भूकंप, वोल्केनो, ज्वालामुखी और landslides. Tilly started to scream at her family to get off the beach. She talked about an earthquake under the sea. She got more and more hysterical, said her mother Penny. और टिली ने जब इस तरह का सारा माहौल देखा तो उसने जो लिंक थे उसकी टीचर ने जो उसको वीडियो में बताए थे उन सबको उसने जोड़ करके देखा तो वो समझ गई कि ये सुनामी हो सकती है। और जब उसे ये बात समझ में आई तो वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी और अपनी फैमिली को कहने लगी कि इस बीच को छोड़ करके यहाँ से भागो। हिस्टेरिकल का मतलब होता है अचानक से कोई झटका लगना या डर बैठ जाना। और उसके बाद टिली बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी कि हाँ ये वही है जो मैंने स्कूल में देखा था, यहाँ से निकलो, सेड हर मदर पेनी। और वो ये बात अपनी मदर को कह रही थी। I didn't I did not know what a tsunami was, but seeing my daughter so frightened I thought something serious must to must be going on. जब टिली के मदर फादर को वो जो ऐसे चिल्ला रही थी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन उन्होंने देखा कि वो इस तरह से चिल्ला रही है तो वो समझ गए कि शायद कुछ सीरियस बात है और इसीलिए अब उनको यहाँ से जाना चाहिए। Tilly's parents took her and her sister away from the beach to the swimming pool at the hotel. A number of other tourists also left the beach with them. Then it was as if the entire sea had come out after them. I was screaming run. और जैसे ही टिली के पेरेंट्स ने यह सब सोचा और वहाँ से उसकी सिस्टर को और उसको लेकर के होटल के स्विमिंग पूल से सॉरी स्विमिंग पूल से होटल पर पहुँचे और वहाँ पर बहुत सारे टूरिस्ट और थे और वो भी ये सब देख करके घबरा गए और वो भी टिली की फैमिली के साथ साथ पीछे उसके साथ चलने लगे। और जैसे ही उन लोगों ने उस बीच को छोड़ा तो जैसे कि मानो कि पूरा सी जो है उनके पीछे पीछे चला आया हो। और फिर मुझे अचानक से चिल्लाना पड़ा कि यहाँ से भागो। The family took refuge in the third floor of the hotel. The building withstood the surge of three tsunamis waves. If they had stayed on the beach, they would not have been. और वो किसी तरह के उन, उनकी फैमिली उस होटल के थर्ड फ्लोर पे चली गई और उनकी जान बच गई। और उस टाइम पे वो सब लोग वहाँ से नहीं हटे होते तो सारे के सारे लोग उसी बीच पर मर जाते। तो उन सबकी ज़िंदगी बचा ली इस छोटी सी बच्ची टिली ने। The Smith later met other tourist who had lost entire family. तो ये जो स्मिथ फैमिली थी ये बाद में जाकर के और दूसरे टूरिस्ट से मिली तो उन्हें पता चला कि बहुत सारी ऐसी फैमिली जो थी वो उस बीच से नहीं लौटे तो उनकी फैमिली खो गई, यानी वहाँ पर लोगों की मृत्यु हो गई। Thanks to Tilly and her geography lesson, they, they had been forwarded. Tilly went back to the other, uh, sorry, her school in England and told her classmates her terrifying tale. तो टिली जब वहाँ से लौटी तो उसने उसके क्लासमेट्स के साथ वो पूरी टेल शेयर की जो कि वो टेरिफाइंग टेल उनके साथ हुई थी। और उन सब लोगों की जान बची तो उन सब लोगों ने टिली को thanks बोला और टिली की ज्योग्राफी टीचर को भी thanks बोला, क्योंकि उसी की वजह से इन सब लोगों की जान बच पाई। अब इस चैप्टर की पार्ट थ्री शुरू होता है। Look carefully at the picture of a boy and his dog. ध्यान से इस बच्चे की और इस बच्चे के साथ जो इसका डॉग है इसकी पिक्चर देखो। And try to describe the things that you see using just words and phrase. Either the teacher or one of the students can write down the words and phrase on the black board. तो आप इस बच्चे को देखो और इसके पास में कबाड़ पड़ा हुआ है, उसके ऊपर ये बैठा हुआ है और इसके हाथ में एक उसका डॉग भी है। तो इसको देख करके और आपके माइंड में जो भी चीज़ें आ रही है उसको देख करके आप उसके ऊपर कुछ फ्रेज या वर्ड्स लिखो। This is how you can start. आप ये कैसे स्टार्ट करोगे? काम, ब्लू सी, रन, हर्ट्स। तो आपको टेक्स्ट बुक में बताया गया है कि आप इस तरह से स्टार्ट कर सकते हो, जैसे कि बहुत ही शांत यानी काम समुद्र है और उसने सारी झोपड़ियों को रन हर्ट्स कर दिया, यानी सारी झोपड़ियों को नष्ट कर दिया। Before the giant wave slammed into the coast in India and Sri Lanka, wild and domestic animal seems to know what was about to happen. तो जैसे ही ये जायंट वेव्स जो है जिसको हम TSUNAMI कह रहे हैं, ये इंडिया के कोस्ट में श्रीलंका से जाकर के टकराई, तो वहाँ पर जो वाइल्ड एनिमल थे, डोमेस्टिक एनिमल थे, उनको जैसे पहले ही पता चल गया था कि यहाँ पर कुछ न कुछ होने वाला है। They fled to safety according to every witness accounts. Elephant screamed and ran for higher ground. Dogs refuse to go outdoors. Flamingos abandoned their low-lying breeding areas and zoo animals rushed into their shelters and could not be Tides to come back out. तो TSUNAMI की ये जो घटना श्रीलंका में होने वाली थी उससे पहले वहाँ पर जो कुछ समय पहले जो आई विटनेस थे उन्होंने बताया कि ये जो घटना होने वाली थी इससे पहले एलिफेंट बहुत ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहे थे और ऊंचाई की तरफ भाग रहे थे और डॉग्स ने घर से बाहर निकलना मना कर दिया और फ्लेमिंगो भी अपने ब्रीडिंग एरिया में जाकर के और छुप गए थे और जू के जो एनिमल्स थे वो भी जा जा कर के और अपने शेल्टर एरिया में जा कर के छुप गए थे और वो लोग बाहर भी नहीं निकल रहे थे चाहे कितनी भी कोशिश की गई थी। Many people believe that animals possess a sixth sense and know when the earth is going to shake. तो कई लोग ये बिलीव करते हैं कि एनिमल्स के पास सिक्स सेंस होता है जिससे उनको ये पता चल जाता है कि अर्थ पर कुछ न कुछ होने वाला है। Some experts believe that animals more acute hearing helps them to hear or feel the earth vibration. कुछ एक्सपर्ट जो कि बहुत ही ज़्यादा नॉलेज वाले हैं वो भी इस बात को मानते हैं कि एनिमल्स जो होते हैं उनका हियरिंग पावर बहुत ही तेज़ होता है और वो अर्थ के में जो वाइब्रेशन हो रही होती है उसको भी वो महसूस कर सकते हैं और बहुत छोटी से छोटी आवाज़ जो हम लोगों को नहीं सुनाई देती वो भी वो एनिमल सुन सकते हैं। They can sense an approaching disaster long before humans realize what going on. और वो पहले से ही इस बात को समझ जाते हैं कि यहाँ पर कोई बहुत ही बड़ी आपदा आने वाली है या फिर घटना होने वाली है, इससे पहले कि मानव समझ पाते हैं, यानी मानव से पहले ही जो एनिमल्स होते हैं वो इस बात को पहले ही समझ जाते हैं कि कोई घटना होने वाली है। We can not be sure whether animal have a sixth sense और नॉट. हम इस बात पे श्योर रहे या माने या नहीं माने कि एनिमल्स के पास सिक्स सेंस होता है या नहीं, but the fact is that the giant waves the rolled through the Indian Ocean killed more than one lakh fifty thousand people in a dozen countries, but not many animals have been reported dead. इस बात को हमको हम छोड़ दें कि एनिमल्स में सिक्स सेंस होता है या नहीं, लेकिन इस ये बात तो फैक्ट है कि जब इंडिया में जायंट वेव्स आई थी तो उसकी वजह से इसने लगभग डजन कंट्रीज़ में fifteen sorry one lakh fifteen thousand यानी डेढ़ लाख लोगों को मार दिया था, लेकिन ज़्यादा एनिमल्स के मरने की रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई थी। Along India Cuddalore coast where thousand of people perished, buffaloes, goats and dogs were found unharmed. तो यहाँ पर इंडिया के अलावा भी क्यूडलर कोस्ट है जहाँ पर कि थाउजेंड ऑफ पीपल पेरिस, जहाँ पर थाउजेंड से ज़्यादा लोगों ने यह पेरिस्ड किया है कि buffaloes, goats, dogs were found unharmed. वहाँ पर बफेलोज, डॉग्स और गोट्स जो थी उनको कोई भी नुकसान नहीं हुआ। The Yala National Park in Sri Lanka is home to a variety of animals including elephants, leopards and 130 species of birds. और इसके अलावा द याला नेशनल पार्क जो कि श्रीलंका में बना हुआ है वहाँ पर अलग अलग वैरायटी के एनिमल्स रहते हैं, इनमें इंक्लूड है एलिफेंट्स, लियोपार्ड्स एंड बर्ड्स। तो इनको भी कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा था। 60 visitors were washed away from the Patanjala beach inside the park but no animal carcasses were found. तो वहाँ पर सिक्सटी, सिक्सटी विजिटर जो थे वह पतंगला बीच से बह गए, लेकिन वहाँ पर किसी भी जानवर को कोई भी नुकसान नहीं हुआ।
लेकिन उनमें से इतने सारे एनिमल्स हैं, लेकिन उनमें से किसी की भी लाश नहीं मिली। Except for two water buffaloes about an hour before the tsunamis hit people at Yala National Park had observed three elephants running away from the Potangala beach. और हाँ, इतना समझ में आया कि टू वाटर बफेलोज जो थी उनकी जान वहाँ पर गई। तो वहाँ पर जो लोग थे वहाँ पर बीच पर गए थे, उन लोगों ने यह नोटिस किया कि हाफ एन आवर पहले, तो वहाँ पर सुनामी आने से आधे घंटे पहले जो लोग थे उन्होंने यह नोटिस किया कि सुनामी आने से आधे घंटे पहले वो जो वहाँ पर थ्री एलिफेंट्स थे वो वहाँ से भाग रहे थे। A Sri Lankan gentleman who lives on the coast near Galle said his two dogs would not go for their daily run on the beach. They are usually excited to go on this outing, he said, but on that day they refused to go and most probably saved his life. तो श्रीलंका का एक जेंटलमैन है जो कि उसके कोस्ट के नियर रहता है गेलमर, उसने बताया कि उसके जो दो, दो डॉग्स हैं, दो कुत्ते हैं, वो उसको उस बीच पर जा कर के और घूमना और वॉकिंग करना कितना पसंद है। वो रोज़ वहाँ पर जाने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते थे, लेकिन जिस दिन सुनामी आने वाली थी उस दिन उन्होंने घर से बाहर निकलने के लिए मना कर दिया। रिफ्यूज़ करना यानी होता है मना कर, और ये इनके मना करने की वजह से most probably saved his life, उस जेंटलमैन की भी लाइफ बच गई। यानी उन डॉग्स ने बाहर निकलने से मना कर दिया, इस वजह से वो व्यक्ति भी उसको बाहर लेकर के नहीं आया। अगर वो डॉग्स हाँ कर देते उस दिन और वो वहाँ पर जाता तो उस व्यक्ति की भी जान चली जाती। तो इस तरह से हमारी ये स्टोरी यहाँ पर ख़त्म होती है। तो इसमें हमें क्या बताया गया है कि किस तरह से सुनामी जो आती है, जाइंट वेव्स जो आती है, वो लोगों को इतना बड़ा नुकसान करवा देती है, लोगों की जान ले लेती है। और एनिमल्स के पास सिक्स सेंस होता है या नहीं, इस बात का अभी तक भी हम पता नहीं लगा पाए। और अगर आपको सुनामी का नॉलेज है तो आप लाइफ में कभी ना कभी कहीं ना कहीं किसी न किसी की जान बचा सकते हो। इस चैप्टर के जरिए हमें यही बताया गया है। आई होप आप सभी को ये स्टोरी समझ आई होगी।